Hello friends, welcome back to my channel. I am Manoj Kumar और दोस्तों फिर से हाजिर है आपका दोस्त, आपका भाई आपके साथ एक नई चीज़ को लेकर के। फाइनली दोस्तों आज वो दिन आ ही गया जब OIC Oracle integration cloud को लगातार हम पढ़ते आ रहे हैं, सीखते आ रहे हैं। थ्योरेटिकल और बेसिक जितनी भी एक नॉलेज अंडरस्टैंडिंग लेवल की लेनी थी वो हम ले चुके हैं। फाइनली आज वो दिन है जब हम क्रिएट करेंगे अपना फर्स्ट integration. तो integration का थोड़ा सा बैकग्राउंड भी समझ लेते हैं और जो यूज केस है, यूज केस मेरा क्या है, यूज केस है भाई कि एक टेबल होगी मेरे पास, सबसे सिंपल तरीका, एक टेबल होगी और इस टेबल में सिंपली दो डेटा, क्या एक कुछ कोड बना लूंगा और एक मीनिंग करके या डिस्क्रिप्शन करके दो कॉलम बनाऊंगा और इस टेबल में सिंपली इंसर्ट करूंगा डेटा। ठीक है, बेसिक सा एक integration बनाएंगे। पहले स्टार्ट करेंगे सिंपल तरीके से, फिर लेके चलेंगे कॉम्प्लेक्सिटी की तरफ धीरे धीरे। बहुत सारे adapters हैं जिनको हमें पढ़ना है, करके देखना है, कंफ्यूज नहीं होना है, टाइम भी वेस्ट नहीं करना है। सीधे लेके चलता हूं दोस्तों कहां पर, Oracle integration cloud OIC की लॉगिन स्क्रीन पर, और लॉगिन कर लेते हैं एक यूजर से। यहाँ पे एक यूजर से ऑलरेडी मैं लॉगिन हूँ दोस्तों, और जनरेशन थ्री जैसा मैंने पीछे की वीडियो में बताया था कि जनरेशन टू का लुक एंड फील थोड़ा सा डिफरेंट था, ये जनरेशन थ्री OIC का लुक एंड फील है, जहां पर आपको बहुत सारी चीजें, रेसिपीज और एक्सलेटर्स फ्रंट में दिए जाते हैं। बाकी यहाँ पे इन इनसाइट एनालिटिक्स दिया जाता है, डिजाइन दिया जाता है, कितने आपने integration रन किए। सिंपली आप क्लिक भी करोगे तो आप फाइनली वहां पहुंच जाओगे, कितने फेल हुए, कितने एरर में गए, कितने अबॉर्ट हुए, कितने सक्सेस हुए। आज का एजेंडा हमारा बिल्कुल भी ये नहीं है, सिंपली क्रिएट करने चलते हैं अपना एक integration. तो यहाँ जाते हैं, सीधे चलते हैं डिजाइन पर और सीधे चलते हैं दोस्तों क्या, connection पर। क्यों, अगर यूज केस क्या होता है, एक टेबल में डेटा इंसर्ट करना है। और चलिए मैं कहता हूं integration से पहले चलते हैं डेटाबेस पर। तो ये मेरा D B C S, D B C S का एक डेटाबेस का इंस्टेंस है। यहाँ पर सिंपली एक टेबल क्रिएट करते हैं और टेबल का नाम, ये टेबल का नाम दे लेते हैं, ठीक है, lookup टीएल, सिंपली ऐसे करते हैं और यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। कोड रख लेते हैं कुछ थ्री डिजिट का या टू डिजिट का, ठीक है, और सिंपली कॉमा वेर के टू है तो भाई तीन डिजिट का दिया हुआ है, वैसे मीनिंग दे रहा हूँ, चलिए मीनिंग से ही काम चला लेते हैं, मीनिंग। और सिंपली दोस्तों इस टेबल को यहाँ क्रिएट कर देता हूँ। टेबल क्रिएटेड, टेबल को रन करके भी देख लेते हैं।
और ये मैंने टेबल रन की। कोड और मीनिंग नाम के दो कॉलम मेरी डीबीसीएस, ध्यान देना दोस्तों क्योंकि यहीं से adapter चूज होगा। डीबीसीएस की एक टेबल मेरे पास ऑलरेडी क्रिएटेड है जिसमें कोई डेटा नहीं है। चलता हूँ oic के इंस्टेंस पर, डिजाइन पर क्लिक किया, connection, क्योंकि integration बना भी लूंगा तो सबसे पहले connection लेके आना पड़ेगा। चलिए integration पे लेके चलता हूँ सो that confusion ना रहे। एक integration क्रिएट किया और सबसे कमाल की बात है इसी सेम एक्टिविटी को दोनों तरीके से करके देखेंगे, शेड्यूल से भी और ऐप ड्रिवन से भी। तो पहले शेड्यूल पे लेके चलता हूँ, थोड़ी सी सिंपल होती है। तो क्या लिखता हूँ, इसको लिखता हूँ first integration data insert into table S C H. कोई पैकेज नहीं दे रहा हूँ यहाँ, पैकेज मैंने कोई नहीं बनाया, सिंपली क्रिएट कर रहा हूँ दोस्तों। और आप डिस्क्रिप्शन में जो देंगे वो आपको बाहर दिखाई देगा। यहाँ पर जैसे यहाँ पर एक integration आपको दिखाई दे रहा है लेकिन ये नहीं पता चल रहा है कि इसके अंदर क्या हो रहा है, तो यहाँ छोटा सा लिख के आएगा जो आप यहाँ लिखोगे। तो यहाँ पे लिख देते हैं use case insert data into table by using scheduled orchestration. ठीक है, क्रिएट, ये देखते हैं। न्यूमेरिक से ये दिक्कत दे रहा था, पता नहीं क्यों, जबकि न्यूमेरिक अलाउ करता है। ठीक है, ये हो गया। हॉरिजॉन्टल कर लेते हैं दोस्तों, कंफ्यूजन नहीं है, थोड़ा साइड में रख लेते हैं। अब जब मैं इसके ऊपर जा रहा हूँ, ये प्लस आइकन जो आ रहा है, प्लस आइकन पर मेरे पास यहाँ दो मेरे connection आ रहे हैं, एक एफटीपी एक ईआरपी, बट मैंने कोई connection नहीं बनाया, तो हम एक connection बनाने चलते हैं। इसको यहीं सेव करते हैं। क्यों मैंने पहले बताया, क्योंकि हमें connection चाहिए ही होता है। शेड्यूल में इन्वोक करने के लिए मुझे क्या connection चाहिए होगा, क्या इन्वोक करने वाला हूँ, डेटाबेस में इंसर्ट करने वाला हूँ, तो डी बेस का adapter यूज करके मुझे बनाना पड़ेगा दोस्तों एक connection. तो connection बना लेते हैं। Connection पर गए, क्रिएट पर गए, oracle लिखा, डी लिखा, डी बेस, ठीक है। इसको नाम दे लेते हैं भाई, क्या नाम दे लेते हैं इसको, एक्स एक्स, मेरे ख्याल से ये ठीक है। ट्रिगर एंड इन्वोक, दोस्तों इसको ही बने रहने देते हैं सो that हम इसको दोनों जगह यूज कर सकेंगे। तो हम कुछ नहीं कर रहे हैं, क्रिएट पर क्लिक कर दिया। अब यहाँ पर जो भी चीज़ है, देखिए डी बेस मतलब डेटाबेस से कनेक्ट करना चाह रहा हूँ, तो क्या क्या चाहिएगा डी बेस पे। सबसे पहले तो मैं पासवर्ड के थ्रू यूज करूंगा। यहाँ पर पासवर्ड मेरे पास ऑलरेडी आ गया।
यूजर नेम पासवर्ड यूज हो गया। कनेक्टिविटी एजेंट मेरे को यहाँ पर कॉन्फ़िगर मेरा है, मुझे सिंपली कनेक्टिविटी एजेंट जो है वो यहाँ पर लेना है। इसको यहाँ से उठा के साइड रख देते हैं, यूज कर लेते हैं। यूज हो गया, टेस्ट भी कर लेते हैं दोस्तों। टेस्ट क्लिक करता हूँ, टेस्ट से पता लगेगा अनेबल टू कनेक्ट। क्यों? क्योंकि मैंने केवल यूजर नेम पासवर्ड तो दे दिया है, लेकिन अदर देन इंफॉर्मेशन यहाँ पर है। होस्ट नेम क्या है, पोर्ट क्या है, एसआईडी क्या है, सर्विस नेम क्या है। तो जल्दी से दोस्तों ये भी भर देते हैं। ये मेरा होस्ट, पोर्ट, सर्विस नेम भी भर देता हूँ भाई। तो यहाँ पे मैंने सारी की सारी रिलेवेंट इंफॉर्मेशन जो है वो मैंने भर दी है। फाइनली अब इसको टेस्ट कर लेते हैं और टेस्ट पे सिंपली लिख के आता है connection सक्सेसफुल। सेव कर देते हैं दोस्तों। अब चलते हैं दोस्तों अपने integration पे। Integration कौन सा था? सिंपली integration था मेरा, integration पे आए, integration था X X insert data into table. तो ये अभी ड्राफ्ट मोड में सिंपली क्लिक किया। कौन सा यूज किया था? शेड्यूल टाइप का। और देखिए यहाँ पे अब की मेरा connection मुझे दिख रहा है। सिंपली कुछ नहीं करना है, connection को यहाँ से पकड़ना है, ड्रैग एंड ड्रॉप करना है और यहाँ पे ये कर देना है। अब चलते हैं दोस्तों, क्या करने वाले हूँ, डेटाबेस का connection है तो सिंपली नाम देते हैं। क्या मैं क्या करने वाला हूँ, अपनी एक्टिविटी को क्या नाम देने वाला हूँ, मैं कर रहा हूँ इंसर्ट डेटा। तो मैं लिख दूँ इंसर्ट डेटा, और वो भी विदाउट स्पेस लिखना है दोस्तों, ध्यान रखना विदाउट स्पेस। क्या करने वाला हूँ, perform a operation on table. Table पे एक क्या परफॉर्म करने वाला हूँ, इंसर्ट करने वाला हूँ। नेक्स्ट करता हूँ। स्कीमा, स्कीमा कैसे पता करेंगे अपनी टेबल का स्कीमा, तो देखिए यहाँ लेके आता हूँ, मेरी टेबल का नाम ये है, सिंपली यहाँ आता हूँ, ये देखिए ओनर, ओनर है सिस, तो अपनी स्कीमा का नाम दूंगा सिस, थोड़ा स्क्रॉल डाउन करूंगा सिस, और वो भी कैपिटल में देना है। अपनी टेबल का नाम दूंगा कैपिटल में, ये कैपिटल में अपनी टेबल का नाम दिया। टेबल सेलेक्टेड है, सर्च करूंगा दोस्तों। सर्च करने के बाद ये टेबल को सेलेक्ट करके ड्रैग एंड ड्रॉप, अवेलेबल है, सेलेक्टेड में ड्रैग कर दूंगा, सेलेक्टेड में लेकर के इंपोर्ट टेबल्स, ये इंपोर्ट टेबल पर क्लिक करूंगा। सिंपली पूछेगा भाई प्राइमरी की बताओ दोस्तों, है या नहीं है, आप एक कॉलम अपने हिसाब से प्राइमरी की का यहाँ पर ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद सिंपली नेक्स्ट कीजिए।
और यहाँ पर ये छोटा सा ऑपरेशन आपका डन हो गया। अब दोस्तों क्या किया मैंने, आप देखिए यहाँ पर समझते हैं। शेड्यूल में स्टार्टिंग में ट्रिगरिंग करने के लिए कुछ नहीं चाहिए, प्लस आइकन पर मैंने एक इन्वोक टाइप का डी बेस adapter को यूज करके एक connection यहाँ ड्रॉप कर दिया। ये मेरा जब कॉन्फ़िगर हो जाएगा ठीक तरीके से विद मैपिंग एंड ऑल, ये भी इसी तरीके से यहाँ पर ब्लू हो जाएगा। अभी मैपिंग में मुझे क्या-क्या चाहिए वो समझते हैं। देखिए मैपिंग में क्या-क्या चाहिए, और देखिए मैपर का काम क्या है, पहले मैपर का काम समझते हैं। मैपर इसके और इसके, इस एंड पॉइंट और इस एंड पॉइंट के बीच में खड़ा है, मतलब यहाँ से कोई इंफॉर्मेशन फ्लो होके यहाँ पे आएगी, उस इंफॉर्मेशन को ये मैप करेगा और फ्लो कराएगा यहाँ पर। तो क्या इंफॉर्मेशन मांग रहा है ये देखते हैं। राइट हैंड साइड में मैंने टेबल का पूरा का पूरा डिजाइन दिया है, तो देखिए वो टेबल के दो कॉलम जो वहां पर मेरी टेबल में कौन-कौन से दो कॉलम है, मेरी टेबल में दो कॉलम है कोड और मीनिंग के, कोड एंड मीनिंग, ये दोनों के दोनों कॉलम यहाँ राइट हैंड साइड पर मेरे पास आ गए। अब ये इंफॉर्मेशन मेरे पास आनी चाहिए कहीं से। अब यहाँ पे तो कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन दिख नहीं रही है। मेटा डेटा का मतलब है सिस्टम के अपने खुद के डेवलप्ड किए हुए कुछ वेरिएबल्स, स्टार्ट टाइम और फाइल, ये सिस्टम शेड्यूल में ऑटोमेटिक लेके रखता है। तो यहाँ पे मैंने कुछ इन तो दिया ही नहीं है, तो लेके वैल्यू कहाँ से आऊँ? क्या बोला था मैंने, बोला था कोड और मीनिंग हम पास करेंगे और वो वैल्यू मेरे डेटाबेस में जाएगी। तो हम पास कहाँ करेंगे, हम जाएंगे शेड्यूल पर, एडिट करेंगे और यहाँ पर दो पैरामीटर बनेंगे, नो पैरामीटर। तो दो पैरामीटर हम बनाएंगे किस नाम से, पहला बना रहा हूँ दोस्तों पी कोड के नाम से, हम डाल लेते हैं दोस्तों डिफॉल्ट वैल्यू, कोई बात नहीं। ये किया, एक और बना रहा हूँ किस नाम से, पी मीनिंग के नाम से। यहाँ मीनिंग में भी देते हैं, लेट से ये हमने डिफॉल्ट वैल्यूज दे दी। सेव करते हैं दोस्तों। अब हमारी दोनों वैल्यूज यहाँ पर सेव होनी चाहिए। कोड और मीनिंग एक बार चेक भी कर लेते हैं, आपकी जाने से पहले चेक भी कर लेते हैं। यस, दो वैल्यूज यहाँ पर सेव हो गई है। मैपर में चेक करते हैं जाके, लेफ्ट में मेरे पैरामीटर से आएंगे, जो कि देखिए एक्स मीन्स पैरामीटर और मीनिंग से ये भी एक्स लिखा हुआ, मतलब ये भी मेरा वेरिएबल है और यहाँ पर मेरी दो वैल्यू है। तो सबसे पहले मैपर में इन दोनों वैल्यूज को दोस्तों मैप कर देंगे कि जो भी कोड मैं पैरामीटर में पास करूं वो वैल्यू सीधे टेबल के डेटाबेस में जानी चाहिए। और जब ऐसे मैपिंग कर दो, हमेशा डू वैलिडेट।
बैक करते हैं, क्या क्या हो गया, शेड्यूल में दो पैरामीटर दिए, mapper में लेके आए, mapper में उनको यहाँ से जो उसका रिक्वेस्ट आया होता उसमें मैप कर दिया, वैलिडेट कर दिया, ये भी कर दिया। I think यहाँ पर मेरा अब कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। फिर भी मैं जब बाहर जाऊंगा, जनरेशन थ्री की बात कर रहा हूँ दोस्तों, बाहर जाऊंगा तो ये इसको ड्राफ्ट मोड में रखेगा और एक्टिव करने का ऑप्शन ही यहाँ पर नहीं देगा। क्यों नहीं देगा? क्योंकि अभी भी मेरे integration में एक एरर बाकी है। क्या एरर बाकी है? ये बोलता है कि जब integration को मैं फायर करूंगा, एक बार एरर को भी पढ़ लेते हैं, गो थ्रू कर लेते हैं। क्या कह रहा है? Missing primary business identifier for tracking, मतलब जब integration मेरा फायर होगा तो किस चीज से आप आइडेंटिफाई करोगे कि ये मेरा जो integration फायर हुआ है इसका कोई एक आईडी या कोई एक स्पेसिफिक ऐसी चीज जिससे आप इसको सर्च कर सको। जैसे अब मैं जाता हूं इस आई आइकन पे और आई आइकन में जाने के बाद मैं बोल देता हूं कि जो कोड डालूंगा मैं उससे वेरीफाई करूंगा। तो कोड मैंने बिजनेस आइडेंटिफायर में डाला है, मीनिंग को डाल रहा हूं एक और आइडेंटिफायर में जो डिस्क्रिप्शन में दिखाई देगा। सेव करता हूं, ये एरर यहां से चली जाएगी दोस्तों, एरर गॉन। ठीक, आप बढ़ते हैं आगे, बाहर बाहर आते हैं। अब देखेंगे integration आ गया होगा कॉन्फ़िगर, कॉन्फ़िगर्ड स्टेज में। फाइनली अब इसको हम एक्टिव कर सकते हैं। कहाँ गया एक्टिव, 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 ये मैं इसको एक्टिवेट करूं। प्रोडक्शन, ऑडिट और डीबग। देखिए अभी डीबग में मैं, चलिए डीबग मोड में आपको दिखाता हूं, लेकिन डीबग मोड में हमें तब करना चाहिए जब हमारा integration एरर में जा रहा हो या बड़ा integration आपने लिखा है जिसमें आप ये देखना चाहते हो कि एक्चुअली कहाँ कहाँ पर मैसेज फ्लो हुए, किसने किसको क्या mapper ने वैल्यू पास की, कहाँ integration आपका जाके फट गया, तब आपको डीबग मोड में करना चाहिए, अदरवाइज प्रोडक्शन मोड में आपको करना चाहिए। तो मैं इसको अभी डीबग मोड में कर रहा हूँ सो that मैं आपको दिखा भी सकूं। एक्टिवेट कर दिया, एक्टिवेट इन प्रोग्रेस, यहाँ रिफ्रेश करूंगा, एक्टिवेट हो गया। दोस्तों रन करके देखते हैं, सिंपली रन पर जा रहा हूँ, शेड्यूल नहीं कर रहा हूँ, ध्यान देखना क्या लिया है मैंने, ऑन एडॉक बेसिस, ठीक है। अब पार्ट ऑफ अ शेड्यूल, ये पार्ट ऑफ अ शेड्यूल नहीं कर रहा हूँ। डिफॉल्ट वैल्यूज एम के लिखी हुई है, मनोज कुमार लिखी हुई है। एक बार डिफॉल्ट वैल्यू से चला के देखते हैं और फिर कुछ अपनी वैल्यूज डालेंगे। ये चलाया, आप देखिए बिजनेस आइडेंटिफायर और जो हमने नाम दिए थे किसमें, ट्रैकिंग में, उसका क्या मीनिंग होता है। पूरा का पूरा integration सक्सेसफुली चला है। जहां पर ये आईज बनी है यहां पर आप क्लियरली देख सकते हो कि सिस्टम ने क्या-क्या किया है। इसने एम के वैल्यूज को लेके आया है, इंसर्ट पहले लेके आया है mapper से, देखिए mapper कंप्लीट, मतलब बाहर से शेड्यूल से आने वाली वैल्यूज को यहाँ पे लेके आया।
इन्वोक इंसर्ट डेटा, और यहाँ पे इन्वोक इंसर्ट डेटा किया। इसके बाद यहाँ पे क्लिक किया, ये क्लियरली दिखाएगा आपको इन्वोक कोड और मनोज, जो हमने मैपिंग की थी, क्या कि इस वाले डेटा से इसकी मैपिंग की थी, मैपिंग हो गई है, प्रोसेस सक्सेसफुली कंप्लीटेड। अब मैं लेके चलता हूँ, या तो यहाँ पे आप क्लिक कर दीजिए integration आईडी पर, ये क्लिक किया, ये आपको ग्रीन कलर से पूरा फ्लो दिखाएगा कि कैसे आपका integration सक्सेसफुली रन हुआ है। साथ में ये भी दिखाएगा क्या mapper में मैसेज इनपुट आया, क्या उसने मैपिंग करने के बाद इन्वोक डेटा के अंदर क्या पास किया, उसने कैसे इंसर्ट किया, ये सारी चीजें यहाँ पर मेरा ये इंस्टेंस दिखाता है। अभी एक चीज और दिखाता हूँ आपको, लेके चलता हूँ किसमें, लेके चलता हूँ आपको integration बाहर, लाइब्रेरी बाहर, जहाँ पर मैं अपने इंटीग्रेशंस को ऑब्जर्वेबिलिटी के अंदर, और यहाँ पे integration पे जाता हूँ, सबसे ऊपर देखूँगा कौन सा, फाइनली यहाँ पर आए, यहाँ पर आने के बाद सिंपली सक्सीड पर क्लिक करूँगा और देखिए जो मैंने मैपिंग की थी, देखिए चीजों को कोरिलेट कर रहा हूँ, जो मैंने दो चीजों की मैपिंग की थी, किसकी, कोड की और मीनिंग की, दो जगह मैपिंग की थी, एक तो mapper में की थी, वो तो मेरी टेबल में चला गया, लेकिन जब मैंने लास्ट में एरर खत्म करने के लिए ट्रैकिंग वाले में मैपिंग की थी, बिजनेस आइडेंटिफायर में मैंने दिया था कोड, तो देखिए बिजनेस आइडेंटिफायर में मुझे दिख रहा है एमके, और दूसरा दिया था मैंने कहाँ पर एक और आइडेंटिफायर, तो वो मुझे दिख रहा है बिजनेस आइडेंटिफायर की डिस्क्रिप्शन यहाँ पर, यहाँ पे मनोज कुमार दिख रहा है, यहाँ पर एमके दिख रहा है। तो इस तरीके से दोस्तों इंस्टेंस में जाके, ऑब्जर्वेबिलिटी के इंस्टेंस में जाके क्लियरली आप देख सकते हो कि किस तरीके से आपका integration चला। अब ये सक्सेस तो हो गया, एक बार टेबल में भी देख लेते हैं भाई सच में डेटा आया है कि नहीं आया। सेलेक्टेड है मेरी क्वेरी, सिंपली रन करके देखता हूँ तो एम के और मनोज। तो इससे सिंपल integration दोस्तों हो ही नहीं सकता, जहाँ पे शेड्यूल वाले orchestration को यूज करके दो कॉलम का सिंपल डेटा मैंने अपने टेबल में इंसर्ट किया। होपफुली ये छोटा सा integration आपको समझ में आया होगा। आगे का सेशन जरूर देखिएगा, जहाँ पर मैं आपको इसी वाले integration को ऐप ड्रिवन से by using REST connection same को करके दिखाऊँगा, आपका कंसेप्ट और अच्छे से क्लियर होगा। सो दोस्तों फिर से मुलाकात होगी एक नए कंसेप्ट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। और हाँ दोस्तों, कमेंट, अपनी रिक्वायरमेंट, अपने सजेशंस देना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। मेरी इस मेहनत को सपोर्ट करने के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, और सब्सक्राइब तभी करें जो सच में आपका मन कहे कि हाँ हमने कुछ लर्न किया है। साथ में उन दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें जो आगे बढ़ना चाहते हैं, OIC, cloud, fusion ये सब सीखना चाहते हैं, तो उनके साथ जरूर शेयर करें। अब दीजिए दोस्तों इजाज़त, थैंक यू सो मच.